हेलो फ्रेंड्स मैं धर्मेंद्र अपने यूट्यूब चैनल अमेजिंग Pathshala में आप लोगों का पुनः स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग इंग्लिश के कुछ महत्वपूर्ण शब्दों के Synonyms अर्थात पर्यायवाची शब्दों का अध्ययन करने वाले हैं। तो दोस्तों ये ऐसे कुछ वर्ड हैं जिनका हम दैनिक जीवन में यूज़ करते हैं और साथ ही साथ दोस्तों यदि हमें अपने vocab को अर्थात शब्दकोश को बढ़ाना है, स्ट्रॉन्ग करना है, तो दोस्तों इन शब्दों को लर्न करना बेहद ज़रूरी हो जाता है। तो आइए दोस्तों बगैर समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहला वर्ड है आप लोगों के लिए अट्रैक्टिव। तो दोस्तों अट्रैक्टिव मतलब आकर्षक होता है। इसका दोस्तों Synonyms अर्थात पर्यायवाची अपीलिंग हो जाएगा। तो दोस्तों अपीलिंग मीन्स भी आकर्षक या लुभावना होता है। नेक्स्ट है एकॉम्प्लिश। तो दोस्तों एकॉम्प्लिश मतलब पूर्ण करना या फिर दोस्तों प्राप्त करना होता है। इसका दोस्तों Synonyms अर्थात पर्यायवाची हो जाएगा अचीव। नेक्स्ट है एडमिट। दोस्तों एडमिट का पर्यायवाची होगा कन्फेस अर्थात स्वीकार करना। तो दोस्तों एडमिट मीन्स भी स्वीकार करना और कन्फेस मीन्स भी स्वीकार करना होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है अलाइक। तो दोस्तों अलाइक का Synonyms सेम होता है। तो दोस्तों अलाइक मतलब एक जैसा एक समान और सेम मतलब एक जैसा या समरूप भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है असिस्ट। तो दोस्तों असिस्ट का Synonyms हेल्प होता है। दोस्तों असिस्ट मतलब सहायता करना होता है और हेल्प मीन्स दोस्तों सहायता करना या मदद करना होता है। नेक्स्ट है आफुल। तो दोस्तों आफुल मतलब भयानक या खतरनाक होता है और दोस्तों इसका Synonyms हो जाएगा टेरिबल अर्थात खतरनाक या फिर भयंकर। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है बिगिन। तो दोस्तों बिगिन का Synonyms या पर्यायवाची इसका स्टार्ट होता है। दोस्तों बिगिन मतलब प्रारंभ करना, स्टार्ट मतलब ही प्रारंभ या शुरू करना। नेक्स्ट है बिग। तो दोस्तों बिग का Synonyms लार्ज हो जाएगा। दोस्तों बिग मीन्स बड़ा और लार्ज मीन्स भी क्या होता है, बड़ा या विशाल होता है। नेक्स्ट है बाय। तो दोस्तों बाय का Synonyms परचेज होता है। तो दोस्तों बाय मीन्स खरीदना और परचेज मीन्स भी क्या होता है, खरीदना या फिर खरीदारी करना। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है आस्क। तो दोस्तों आस्क का Synonyms इंक्वायर हो जाता है। दोस्तों आस्क मतलब पूछना, इंक्वायर मतलब जांच पड़ताल करना या निरीक्षण करना। नेक्स्ट है ब्लेंड। तो दोस्तों ब्लेंड का Synonyms मिक्स होता है। तो दोस्तों ब्लेंड मतलब मिला हुआ या जुड़ा हुआ, तो दोस्तों इसका अपोजिट कह सकते हैं कि Synonyms मिक्स हो जाएगा। नेक्स्ट है मित्रों सिक। तो दोस्तों सिक का Synonyms इल होता है। तो दोस्तों सिक मीन्स बीमार होता है और इल मीन्स भी क्या होता है, बीमार होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है सिंसर। तो दोस्तों सिंसर का Synonyms ऑनेस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों सिंसर मतलब ईमानदार होता है, ऑनेस्ट मीन्स भी आपका ईमानदार होता है या सच्चा होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है स्लिम। तो दोस्तों स्लिम का Synonyms अर्थात उसका पर्यायवाची थीन हो जाएगा। दोस्तों स्लिम मीन्स पतला होता है और थीन मीन्स भी पतला होता है। नेक्स्ट है स्मॉल, तो दोस्तों स्मॉल का Synonyms टीनी होता है। तो दोस्तों स्मॉल में छोटा और टीनी, टीनी मीन्स भी क्या होता है, छोटा होता है, या फिर कह सकते हैं कि जिसकी जो आकार हो या साइज हो कम हो। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं जो कि है स्मार्ट। तो दोस्तों स्मार्ट का Synonyms क्लेवर होता है। तो दोस्तों स्मार्ट मतलब कह सकते हैं कि चालाक भी कह सकते हैं और क्लेवर मतलब चालाक या चतुर होता ही है। नेक्स्ट मित्रों टैक्सी। तो दोस्तों टैक्सी का Synonyms कैब होता है। तो दोस्तों टैक्सी मतलब वही टैक्सी गाड़ी होता है, कैब का मतलब भी क्या होता है, गाड़ी या टैक्सी। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है सेंटर। तो दोस्तों सेंटर का Synonyms मिडल होता है। दोस्तों सेंटर मतलब मध्य में या बीच में होता है या केंद्र में होता है, तो मिडल मतलब, मतलब क्या होता है, बीच में। नेक्स्ट है चाइल्ड। तो दोस्तों चाइल्ड का Synonyms किड होता है। दोस्तों चाइल्ड मीन्स बच्चा और किड मीन्स भी क्या होता है, बच्चा होता है। नेक्स्ट है चूज। तो, तो दोस्तों चूज का सिनोनिम सेलेक्ट हो जाए। चूज मतलब दोस्तों चुनना और सेलेक्ट मतलब चुनना या सेलेक्ट करना। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं मित्रों जो कि है आप लोगों के लिए कंप्लीट। तो दोस्तों कंप्लीट का Synonyms फिनिश हो जाएगा। दोस्तों कंप्लीट मतलब पूरा करना या समाप्त करना भी कह सकते हैं, फिनिश मतलब समाप्त करना होता है। नेक्स्ट दोस्तों डिलीशियस। तो दोस्तों डिलीशियस का Synonyms यमी होता है। तो दोस्तों डिलीशियस मतलब स्वादिष्ट होता है या जायकेदार होता है, और दोस्तों यमी मीन्स भी क्या होता है, स्वादिष्ट या जायकेदार। नेक्स्ट है डिपार्ट। तो दोस्तों डिपार्ट का Synonyms लीव हो जाएगा। दोस्तों डिपार्ट मतलब छोड़ना होता है और लीव मीन्स भी छोड़ना होता है, अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान पे चले जाना। नेक्स्ट मित्रों डिफ़िकल्ट। दोस्तों डिफ़िकल्ट का Synonyms हार्ड हो जाएगा। दोस्तों डिफ़िकल्ट मतलब कठिन होता है और हार्ड मतलब क्या होता है, कठोर या कठिन होता है। नेक्स्ट है इजी। तो दोस्तों इजी का Synonyms सिंपल होता है। दोस्तों इजी मतलब आसान और सिंपल मीन्स सरल भी कह सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों जो कि है आप लोगों के लिए ऑकर। तो दोस्तों ऑकर का Synonyms हैपन होता है। दोस्तों ऑकर मतलब घटित होना या कोई घटना होना, तो हैपन मतलब भी क्या होता है, घटित होना। नेक्स्ट है ओल्ड। तो दोस्तों ओल्ड का अपोजिट एंशियंट होता है। दोस्तों ओल्ड मतलब यहाँ प्राचीन से मतलब है, पुराना से मतलब है, और एंशियंट मतलब प्राचीन होता है। नेक्स्ट है अपॉर्चुनिटी। तो दोस्तों अपॉर्चुनिटी का Synonyms चांस होता है। तो दोस्तों अपॉर्चुनिटी मतलब अवसर होता है और चांस मतलब मौका या अवसर होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है पेज। तो दोस्तों पेज का अपोजिट वर्ड सीट होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है ब्यूटीफुल। तो दोस्तों ब्यूटीफुल का अपोजिट, सॉरी दोस्तों ब्यूटीफुल का यहाँ पे Synonyms हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों हम लोग Synonyms पढ़ रहे हैं, तो सॉरी दोस्तों फॉर प्रोनाउंसिएशन। तो ब्यूटीफुल का दोस्तों Synonyms प्रेटी हो जाएगा। दोस्तों ब्यूटीफुल मतलब सुंदर होता है और इसका दोस्तों पर्यायवाची प्रेटी अर्थात प्रेटी मीन्स भी सुंदर या खूबसूरत होता है। नेक्स्ट मित्रों पीसफुल। तो दोस्तों पीसफुल का Synonyms क्वाइट होता है। दोस्तों पीसफुल मतलब शांतिपूर्वक और क्वाइट मतलब भी क्या होता है, शांति होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है क्वाइट। तो दोस्तों क्वाइट का सिनोनिम साइलेंट होता है। दोस्तों क्वाइट मीन्स शांत और साइलेंट मीन्स भी क्या होता है, शांत या खामोशी। नेक्स्ट है रिजेक्ट। तो दोस्तों रिजेक्ट का Synonyms डिनाई होता है। तो दोस्तों रिजेक्ट मतलब मना करना या इनकार करना होता है और डिनाई मतलब दोस्तों मना कर देना या फिर कह सकते हैं इनकार कर देना होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है एंड। तो दोस्तों एंड मतलब अंत होना या समाप्त होना, इसका दोस्तों Synonyms फिनिश हो जाएगा। नेक्स्ट है एनार्मस। तो दोस्तों एनार्मस मतलब विशाल होता है और इसका Synonyms ह्यूज हो जाएगा। तो ह्यूज मीन्स भी दोस्तों विशाल या बड़ा होता है। नेक्स्ट है फास्ट। तो दोस्तों फास्ट का Synonyms क्विक होता है। तो फास्ट मतलब तेज और क्विक मीन्स भी क्या होता है, तेज या जल्दी से। नेक्स्ट है फूल। तो दोस्तों फूल का Synonyms इडियट होता है। दोस्तों फूल मतलब मूर्ख होता है और इडियट मतलब दोस्तों क्या होता है, मूर्ख या बेवकूफ़ होता है। नेक्स्ट है इंजॉयमेंट। दोस्तों इंजॉयमेंट मतलब आनंद लेना और इसका दोस्तों Synonyms फन हो जाएगा। फन मतलब भी क्या होता है, मौज मस्ती करना। नेक्स्ट है मित्रों जो कि गार्बेज। तो दोस्तों गार्बेज का Synonyms ट्रास हो जाएगा। तो दोस्तों गार्बेज मतलब कूड़ा होता है, ट्रास मतलब भी कूड़ा होता है। इसका दोस्तों एक और आप याद कर सकते हैं रबिश। रबिश भी क्या होता है, गार्बेज का एक Synonyms होता है। नेक्स्ट है गैदर। तो दोस्तों गैदर का Synonyms कलेक्ट होता है। दोस्तों गैदर मतलब इकट्ठा करना और कलेक्ट मीन्स भी क्या होता है, इकट्ठा करना या एकत्र करना होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है प्रेजेंट। दोस्तों प्रेजेंट का Synonyms गिफ्ट हो जाएगा। दोस्तों प्रेजेंट मतलब यहाँ पे उपहार से मतलब है और गिफ्ट मतलब उपहार होता है। प्रेजेंट मतलब दोस्तों वर्तमान भी होता है, लेकिन दोस्तों यहाँ प्रेजेंट का मतलब उपहार से मतलब है। नेक्स्ट है एक्सीलेंट। दोस्तों एक्सीलेंट का Synonyms गुड होता है। दोस्तों एक्सीलेंट मतलब शानदार और इसका दोस्तों Synonyms अर्थात पर्यायवाची गुड मीन्स अच्छा होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हेल्प। तो दोस्तों हेल्प मतलब मदद करना, इसका दोस्तों Synonyms हो जाएगा असिस्ट। असिस्ट मीन्स भी क्या होता है, सहायता करना। नेक्स्ट है थॉट। तो दोस्तों थॉट मीन्स सोच या विचार होता है और दोस्तों इसका Synonyms हो जाएगा आइडिया। तो आइडिया मीन्स भी विचार होता है। नेक्स्ट है इंटरेस्टिंग। तो दोस्तों इंटरेस्टिंग का Synonyms एक्साइटिंग हो जाएगा। दोस्तों इंटरेस्टिंग मतलब रुचिकर या मनोरंजक होता है और एक्साइटिंग मतलब कह सकते हैं दोस्तों दिलचस्प या फिर कह सकते हैं कि अच्छा लगने वाला या उत्तेजित कर देने वाला। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है काइंड। तो दोस्तों काइंड मतलब दयालु या उदार होता है। इसका दोस्तों Synonyms हेल्पफुल हो जाएगा अर्थात सहायक हो जाएगा अर्थात मदद करने वाला। नेक्स्ट है लाफ। तो दोस्तों लाफ मीन्स हंसना होता है और इसका दोस्तों Synonyms गीगल हो जाएगा। गीगल मीन्स दोस्तों क्या होता है, हंसना, है ना। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है लिसन। तो दोस्तों लिसन का Synonyms here होता है। दोस्तों लिसन मतलब सुनना और here means भी क्या होता है, सुनना होता है। नेक्स्ट है मिस्टेक। तो दोस्तों मिस्टेक का Synonyms एरर हो जाएगा। दोस्तों मिस्टेक मतलब गलती करना और एरर मतलब भूल या त्रुटि करना। नेक्स्ट है नीट। तो दोस्तों नीट का Synonyms टाइडी हो जाएगा। तो दोस्तों नीट मतलब स्वच्छ या साफ होता है और टाइडी का भी मतलब दोस्तों स्वच्छ या साफ होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं मित्रों जो कि है आप लोगों के लिए रेस्ट, तो दोस्तों रेस्ट का Synonyms रिलैक्स होता है। रेस्ट मतलब दोस्तों आराम करना और रिलैक्स मीन्स भी क्या होता है, आराम करना। नेक्स्ट है रिच, तो दोस्तों रिच का वेल्थी हो जाएगा इसका Synonyms. दोस्तों रिच मतलब धनी और वेल्थी मीन्स भी क्या होता है, धनी या समृद्ध भी कह सकते हैं या समृद्धशाली, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है कोर्स, तो दोस्तों कोर्स का Synonyms रफ होता है। दोस्तों कोर्स मतलब मोटा या जिसे खुरदरा भी कहते हैं, और इसका दोस्तों Synonyms अर्थात पर्यायवाची रफ हो जाएगा, जिसके माने भी क्या होता है, खुरदरा या जो स्मूथ ना हो, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है आप लोगों के लिए राउंड। तो दोस्तों राउंड का Synonyms सर्कुलर होता है। तो दोस्तों राउंड मतलब क्या होता है, घुमावदार या गोला होता है, और सर्कुलर मतलब दोस्तों कह सकते हैं वृत्ताकार, जो गोलाकार हो। नेक्स्ट है सैड, तो दोस्तों सैड का Synonyms अनहैप्पी होता है। तो दोस्तों सैड मतलब दुखी होता है या नाराज़ भी कह सकते हैं, और दोस्तों अनहैप्पी मतलब जो प्रसन्न न हो अर्थात दुखी, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो कि है आप लोगों के लिए रग। तो, तो रग मतलब कालीन होता है या दरी भी कह सकते हैं या गलीचा भी कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो इसका दोस्तों क्या हो जाएगा Synonyms कारपेट होता है। कारपेट मतलब दोस्तों क्या होता है, दरी या गलीचा होता है। नेक्स्ट है जो दोस्तों बिछाने उछाने काम आता है। नेक्स्ट है स्केयर्ड, तो दोस्तों स्केयर्ड का अपोजिट वर्ड अफ्रेड होता है। तो दोस्तों स्केयर्ड मतलब भयभीत या डरा हुआ, अफ्रेड मीन्स भी क्या होता है, डरना या भयभीत होता है। नेक्स्ट है एम्बैरेस्ड, दोस्तों एम्बैरेस्ड मीन्स होता है शर्मिंदगी, है ना, और इसका दोस्तों Synonyms हो जाएगा साई। तो साई मतलब भी दोस्तों क्या होता है, शर्मीला या शर्मिंदगी, है ना। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं मित्रों, जो कि है ट्रस्ट। तो दोस्तों ट्रस्ट का Synonyms बिलीव होता है। द ट्रस्ट मतलब दोस्तों विश्वास करना, और बिलीव मीन्स भी क्या होता है, विश्वास करना, है ना। नेक्स्ट वर्ड है अनफॉर्चुनेट। दोस्तों अनफॉर्चुनेट मतलब कह सकते हैं अभागा, ठीक है दोस्तों, और इसका Synonyms हो जाएगा अनलकी, अर्थात इसके माने में क्या हो जाएगा, अभागा अर्थात जिसके साथ भाग्य न हो, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है वैल्यू, तो दोस्तों वैल्यू का Synonyms अर्थात इसका पर्यायवाची हो जाएगा वर्थ। तो दोस्तों वैल्यू मतलब कीमती हो जाएगा और वर्थ मीन्स भी क्या होता है, कीमती। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं वांट। तो दोस्तों वांट मीन्स चाहना होता है और इसका सिनोनिम डिजायर हो जाएगा। डिजायर मतलब दोस्तों इच्छा या आकांक्षा भी कर सकते हैं या चाहना भी होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं जो कि है वंडरफुल। तो दोस्तों वंडरफुल मतलब आश्चर्यजनक, है ना, अद्भुत। और इसका दोस्तों Synonyms हो जाएगा अमेजिंग। तो दोस्तों अमेजिंग मीन्स भी क्या होता है, शानदार, अद्भुत, है ना। नेक्स्ट राइट, तो दोस्तों राइट का Synonyms रिकॉर्ड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है राइटर, तो दोस्तों राइटर का Synonyms आथर होता है। तो दोस्तों राइटर मतलब लेखक होता है, आथर मीन्स भी क्या होता है, लेखक होता है। नेक्स्ट और लास्ट है दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर का, जो कि है रॉन्ग। तो दोस्तों रॉन्ग का जो कि हिंदी अर्थ क्या होता है, गलत होता है, असत्य होता है, और इसका दोस्तों Synonyms इनकरेक्ट हो जाएगा, अर्थात जो सही न हो, अर्थात गलत। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने इसमें सम्मिलित जितने भी महत्वपूर्ण अंग्रेजी के कुछ Synonyms अर्थात पर्यायवाची शब्द थे उसका दोस्तों हम लोगों ने काफ़ी अच्छे से अर्थ के साथ उसका अध्ययन किया है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। और दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि दोस्तों जब भी मैं अगला videos आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ तो दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।